वेलकम टो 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 दोस्तो आज की इस वीडियो में हम लोग मैज 1224 के परतिवक्तर दर्पन को डिसकुस करने जा रहे हैं और यह जो है इसका पार्ट टू है इसका पार्ट वन जो है जिसमें हम लोगों ने नेशनल और इंटरनेशनल करेंट अफेर्स को काफी अच्छे से और लाब में जूकि एक वीडियो में काफी लंबा हो जाता है इसलिए 2 पार्ट में इसको लाए गया है पार्ट टू वाले में आज जो हम लोग को डिसकस करने अले हैं उसमें आपको इक्नोमिक्स। इसके अलावा जो बीविद्ध नविंतम समान ग्यान के तर्ज आपका न्यूक्तियां होता है एप्वाइन्मेंट हो गया उसके बार फिर एवाड्स हो गया फिर आपका जो धवियास वगेरा हो गया यह बुक एन ऑर्थर है उन सारी जो टॉपिक है उसको कफर करेंगे साथी खेल से रेटेड जो प्रस्ण बनते हैं उन सभी प्रस्ण को भी इसमें पार्ट वाले में कवर किया जाएगा तो यह भी आपका काफी इंपॉर्डेंट होता है क्योंकि यह जो सारा सेक्षिन अभीविद्वाला यहां से काफी जादे प्रस्ण जो है एक्जामे पूछी ज जाएगा साथ ही अगर आपने पार्ट वन नहीं देखा तो पार्ट वन को आप देख लीजिए उसका भी लिंक आपको ग्रूप में भी डाला हुआ है और कमेंट में भी उससे इंक्लूट कर दिया जाएगा काफी अच्छे से हम लोगों ने एमसी की फॉर्मेट में उसारे 39 तक कवर कर लिया था जिसमें हम लोग वर्ड हैपनेस इंडेक्स वगेरा भी देख लिये थे कि कौन सा देश सबसे खुशाल देश है कौन सबसे कम खुशाल है और यह जो रिपोर्ट है वो कौन जारी करता है भारत का इसमें कौन सा रैंक है आप कमेंट में भी बता सकते ह अगर भारत का रैंक क्या है ठीक है तो आप यह बता सकते हैं तीन सारी चीजों को हम लोगों ने काफी डिटेल में कवर किया था और अगर आपने नहीं देखा है तो आप उस वीडियो को जरूर देखे उसका लिंक जो है आपको कमेंट में डाल दिया जाएगा अब सुरू किसूर मकवाना विजय सांपला अरुन हलदार बिनाय कुमार तो इसका सही अंसर आपका हो जाएगा किसूर मकवाना देखे हमारे समिधान में जो है एक अनुछेद अंचेद 338 उसके तहत बोला गया है कि जो एसी हैं और एस्टी हैं इन दोनों के लिए जो है इनके समिधा समिधानिक अधिकारों के रक्षा के लिए इन्हीं सोसन से बचानी के लिए की एक बिसेश परतिनीधी जो है उनको नुक्त किया जाएगा फिर बाद में क्या होता है कि सरकार जो है एक एमेंडमेंट लाती है 89th constitutional amendments मेंधानिक संसोधन 2003 उसकी तहर जो है 2004 में 2004 में राफ्षी जाती आयोग और जन जाती आयोग यह आयोग के रूप में जो है इसका गठन हो जाता है नेशनल कमीशन फोर सेडियूल काफ्ट गाफ्ट ए नेशनल कमीशन फोर सेडियूल ट्राइब यह दो जो है Are you का गठन हो जाता है और उससे रिलेटेडेड है कि जो आपका national commission फोर सिट्यूल काफ्ट है नसुची जाती आयोग उसके अध्यक्स कौन बनाए गया है और इसके जो अधियक्ष है उसकी न्यूकती जो है वो रास्पती के द्वारा की जाती है और बनाए गया है कौन तो किसोर मकवाना वहीं यह भी याद रखे कि जो रफ्षिय-अनुसुची जनजाती आयोग है उसके अधियक्ष कौन है तो वो अंतरसी आ रहे ह है ओप्सन में आपको एक विनयकुमार भी दिया हूँ गया है तो विनयकुमार जो है उन्हें हाल ही में क्या है कि रूसमें भारत के राजगुत बनाए गया है कौन बिनयकुमार आप इन दोनों का किश्वर मकवाना एसी नेशनल कमिशन फोर एसी उसके अधियक्स है और अंतर सी आरे जो है वो रश्य अन्सुची जन्जाती आयोक के अधियक्स बनाए गया है देखते अगले प्रस्म को आगे पुछा जा रहा है कि केंद्रिय माधिमिक सिच्छा बोड अर्थ सी भी एसी के नए अधियक्स कौन बनाए गया है और इन्होंने अस्थान किसका लिया है तो नीधि छिबर का जो है अस्थान जो है रहुल सी ने लिया है आगे है कि जो आइसी एसी है आइसी जैसे आपको मालूम होगा कि यह सी बी एसी हो गया इसके अलावर एक बोर्ड है आइसी एसी बोर्ड तो उसकी जो अधियक्स है बो है जी एमैनियूल और यूजी सी यूजी सी के जो अधियक्स है बो है एम जग्दिस कुमार आगे पुछ जा रहे है कि P.I.B के नए अध्यक्स किने बनाया गया है सेफाली B.S.रण मनिस देसाई नभनी सहगल दिनेशक मर खारा तो इसका सई एंसर आपका हो जाएगा सेफाली B.S.रण इसे जो है P.I.B के नए अध्यक्स बनाया गया पी आ वी का फुल फाम ही होता है प्रिस इंफोर्मेशन ब्यूरो और इन्हों किनका अस्थान लिया तो इन्हों नहीं मनिश देशाई का अस्थान लिया है तो याद रखना है पी आ भी के नए अजियक्स बनाए गए सिफाली वी-सरन आगे दिनिस कुमार खारा के बारे में पूछा जा रहा है कि परशार भारती के नए अधियक्स कौन बनाए गया है तो यहां पर सिफाली भी सरण को हम लोग ने देख लिया कि यह पी आई भी के हो गया और इन्होंने अस्थान लिया था मनिस दिसाई का तो यह दोना आपको कड़ गया दिनिस कुमार खारा जो है व परशारन मंतराले के इंतरगत आता है information और ब्रोट कास्टिंग जो मंतराले है उसके इंतरगत आता है आगे पुछे जा रहा है भारती बैंक संग के नए अधियक्स कौन है तो देखो भारती बैंक संग यह एक ग्रूप है IBA इससे जो है IBA भी बी बहुलते मतलब जो भी आ है तो आइबी एक बारें पूछा जा रहा है कि इसके नए अध्यक्स किसे बनाया गया है तो याद रखेगा एंवी रॉव लॉव जो है जो पहले सेंट्रल बैंक के मैनेजंग डारेक्टर है उन्हें को भारतिया बैंक संह का नया अध्यक्स बनाया गया आगे पुछे जा रहा है कि निम्लिखित में कौन चुनाव आयूक्त के पद पर कारीरत है सुखवेशी संधु ग्यानेश कुमार अनूप चंद्रपांडे ये और भी दोनो देखे जैसा कि हम लोगों ने पिछले वेडियो में भी डिसकस किया था कि कौन हमारा एलेक्सिं कमीशन है उसमें तीन लोग होते हैं एक चीफ एलेक्षिं कमीशन जो मुख cherry चुनाव आयूकत होते हैं और उसके अलावा दो और लोग होते हैं तो वही पुछा जा रहा है कि जो दो और लोग है वो कौन है तो एक तो आपको सुख्विर सी संधु और दुसरा ज्यानीश कुमार इन दोनों की नुक्ति अभी हाल में ही की गई है और आपको ये भी मालूम होगा कि अभी इलेक्शन कमिशन के हेट कौन है तो वो आपका राजीव कुमार है राजीव कुमार आप कमेंट में ये भी बता सकते हैं कि अभी कौन सा इलेक्षन चल रहा है कौन सा जो है वो आपका लोकसभा चल रहा है जो चुनाव है कौन सा चल रहा है ठीक है यह हम लोगों ने पिछले वीडियो में डिसकस किया था तो वहीं चीज़े यहां पर बताए गई है कि आप युक्त होता है और दो अंचुनाव आयुक्त होता है मुख चुनाव आयुक्त कौन तो राजिव कुमार है आगे पुछा जा रहा है कि वर्ष 2023 की बिस्वु सुंद्री मिस वर्ट का खिताब किसनी जीता है ऑप्शन है क्रिफ्टीना पिसकोवा यास्मिना जैटून स सिनी सेटी या मानुसी छिलर देखो इसका सही एंसर हो जाएगा आपका क्रिफ्टीना पिसकोवा इन्होंने जो है बर्ष 2023 का जो यह मिस वर्ट का खिताब है वो इन्होंने जीत लिया है और उनको जो है यह उनके बात जो है मतलब यास्मिना जैटून जो है वो फर्स रनर घर अप रही थी और भारत के तरफ से इसमीं जो है कौन पाटिसिपेट की थी तो वह सीनी सेटी वह भाट के तरफ से पाटिसिपेट की थी जबकि पिछला बार अगर आप देखो तो मिस वर्ट का जो खिता भारत के तरफ से जीती है वह मानुसी छिलर ने उन्होंने 2017 में जो है यह खिताब जीता था मिस वर्ड का और अभी तक छे भारतिये महलाएं हैं जो कि मिस वर्ड का यह खिताब जी चुकिए सबसे पहली रिता फारिया थी उसके बाद एस्वर्य राया डाइना है डेन युकता मुखी प्रियंका चोप्रा और मानुसी छिल्ड इसी से एक औ प्रस्ण है पूछा जा रहा है कि रास्पति ने संगीत नाटक एकैडमी पुरुसकार 2022 से कितनी कि लकारों को समानित किया तो दीके जो संगीत नाटक एकैडमी पुरुसकार रही अलग लग जो छेत्र है जैसे संगीत इसमें आपका संगीत हो गया नृत हो गया और निरित रंगमंच इन सबुह जो सुरेनियां इसमें रेक क्लाकार में गर्लंकर हैं, उनको प्राइस भीक्ति में अगर जब टक कोई जाधा दक्ति नहीं है त braking सादा को प्राइस दया गया, ऩशेंपकने नाम पूछा जाएगा नहीं जाता है तो बस आपको यह याद रखना है कि राश्पति ने संगीत नाटक एकेडमी पुरुसकार 2022 से 46 क्लकारों को समानित किया है और यह भी साथ में याद रखना है कि जैसे 2022 और 2023 दोनों के लिए एक साथ यहां पर घोसित किया गया है ठीक है तो 2022 में 46 ब्यक्ति को द दिया गया तो ऐसे में 92 ब्यक्ति का नाम जो है वो आपको एक्जाम में कभी भी नहीं पुछा जाएगा कि हां में से किसको दिया गया बस आपको पार्टिकुलर का नाम दे के पूछ लिया जाएगा कि कितनी लोगों को परदान किया गया या फिर कौन देता है तो अगर एवाड का प्रस्ण है तो वो प्रुषकार का प्रस्ण तभी हमारे लिए इंपॉर्टेंट होता है जब जिस ब्यक्ति को दिया जा रहा है वो ज्यादा फेमस है या फिर वो प्रुषकार जो है काफी बड़ी लेवल का है जैसे आप इसे ही देख लो एकनॉमिक जाने की संभावना ज्यादा है और आपको ऐसे प्रस्ण याद भी रखने चाहिए तो याद रखेगा बिजनेस रिफॉर्मर ऑफ दे इयर पुरुषकार किसे दिया गया है जैस अंकर को एकनॉमिक टाइम्स कॉर्परेट एक्सलेंस से एवाड के तहत और बिजनेस लीडर ऑफ दे इयर का जो प्राइज है वो सीके बिंकट रमन को दिया गया है विजनेस वुमेन ऑफ दे इयर का एवाड जो है वो हीना नाग राजन को दिया गया है और लाइफ टाइम एचिवमेंट पुरुषकार जो है एम नायक को दिया गया है आप यहाँ पे यह भी याद र जो है वो एम नायक को दिया गया और अगर पूछा जाए यह एम नायक है कौन तो आप जानते होंगे एक कंपणी है अब एल एंटी तो एल एंटी लार्शन एंट रूबो उसके जो है यह एम डी हैं एम नायक आगे पूछा जा रहा है क्यों नमर 48 कि एकनॉमिक्स टाइम्स कॉर्प्रेट एक्सलेंसी एवाड 2023 के तहत कंपणी आफ दे इयर पुरुषकार किसे प्राप्त हुआ है तो इसका सही अंसर हो जाएगा भारती एफ्टेट बैंक भारती एफ्टेट बैंक को जो कंपणी आफ दे एवाड से नवाजा ग प्रुषकारों के तहड़ एंटर्पर्नियोर ऑफ दे इयर 2023 किसे चुना गया है तो इसका सही अंसर हो जाएगा बिलायन सुवया बिलायन सुवया बिलायन सुवया जो है वह आपके चोला मंदलम जो ग्रूप है उसके चेर्मैन है ठीक है तो चाहे तो आप यह याद रख स और इसी में लाइफटाम एचिमेंट एवार्ड जो है वो बेनुफ सिरी निवासन को दिया गया है और टिविस मोटर के यह चेर्मैन है और स्टेंडिंग लेडर्शिप यूरी विशेष पुरुषकार जो है बुन नटराजन चंद सेखरन को दिया गया है वो टाटर संस के चेर्मैन है अगला प्रस्ने 2024 में किस फिल्म को सबसेश फिल्म का ऑसकर पुषकार मिला है यह काफी अच्छा प्रस्ने और एक्जाम में अक्सर पूछा जाता है कि किस फिल्म को ऑसकर पुषकार दिया गया तो 2024 में यह आपका दिया गया है ओपन हाइमर को ओपन हाइमर को तो जहेँ है यह पुर्षकार दिया गया मतलब ऑस्कर का सबसचर पुर्षकार इससे दिया गया इस बार का ज़ो ऑस्कर है ऑस्कर को आपको मालुम होगा कि आधम से जाना जाता है तो यह आपका 96 जो इसका वरजा लया या फिर बोल सकते हैं कि वह सही से ने जिसमें यह दिया जा रहा है तो 96 पुरुसकार है जिसे ओसकर वाड़ भी बोलते हैं यह कहां दिया गया तो लॉस एंजलेस में दिया गया और अलग-अलग स्रेनी में जो है ओपन हाइमर नॉमिनेट था जिसमें सबसे ज्यादा साथ प हाइमर को। अगňला प्रस्न है कि ऐस्कर पुसकार दोजाइना वीश के स्क्रीजleद सबसेश ब्रय नेका खिताब किसी मिला है तो इसका सोऑ ऐंसर क्रिष्टोफर नॣलन सुरीी इस्टोफर नोलन जो है वह ऊर्डियरेक्टर है ठीक कर दिडेक्टर नोलन है और यहां प यह विस एक हीरो का इवाड जो है आशकर का की से दिया गए है है यहां पर देख सकते हैं दिया हुआ है कि विस Two Cut मर्फिक यह को दिया गया और बीक लिए खोप्ण समक्नली के ओप Willust Square 2019 ऐस अभिनीत्री नीजिवारइक की लुतji का कि दिया घ्यान तो यह दिया गया एमा अफ्टोन को एमा अफ्टोन और इन ही किस little movie के लिए दिया गया पूर दिंक्स के लिए पूर धिंक्स जो मूभी है उसके लिए जो बैयज एक्टरिस इसिद्वर्द ऑर ऐसे महार को दिया गया कि यहां पर बताया गया कि sab फिक्टर ओपिन हाइमर हो गया व्हेस एक्टरिस पूर तिंस के लिए एमा अस्टोन जो एक्टर है वो क्लियन मर्फी हो गया और विश डिरेक्टर जो है क्रिश्टोफर नोलन है विश डोकुमेन्टरी फीचर फिल्म ये 20 देज इं मारिया पॉल को दिया गया और विश्ट डोकुमेंटरी शॉट फिल्म जो है दे लाफ डेपियर सौप को दिया गया तो इन सभी को आप याज रखना मिली आपको जो है देखो इसमें कई सारे कटेगरी होते हैं और उसमें ज्यादा तर जो प्रस्न पूछा जाता है वो यहीं सी पूछा जाता है तो यह नहीं पांच से जो है आपको जैनरली याद रखना अ कि इसको मिला ओपनहाइमर एक्टरेजिश एम ऑफ्ट्र यहां सौन पौररे तिंग्स के लिए एक्टर क्लियन मर्फी उपनहाइमर क्लिए डाइरेक्टर क्रिस्टोफर नोलन ओपन हाइमर के लिए और बेस्ट डॉकमेंटरी फिल्म जो है वो 20 डेज इन मारिया पूल अब मारिया पूल मालूम होगा कि यह यूक्रेइन में और वहां पर जब रसिया के द्वारा अटैक किया गया था तो काफी ज़्यादा वहां पर लोगों की मौत होई थी तो उसी के बारे में जो है 20 days in मारिया पूल एक डॉकमेंटरी है आगे पुछे जा रहे हैं कि दोज़ा चोविस ऑसकर एवार्ट के लिए भारत की अधिकारिक फिल्म प्रविफ्टी कौन है मैं भारत की और से कि इस फिल्म को जो है वो भेजा गया था ओसकर एवार्ट के लिए 24 में ऑप्सेन है दोज़ा अठारा एब्री वंस ए हीरो दे केरल फ्टोरी मिसिस चटरजी वर्सिज नौरवी रोकी रोकी और राननी की प्रेम कहानी जिसका से अंसर हो जाएगा दोज़ा अठारा एब्री वंस एई हीरो इसको जो है भार सरका और यह मूवी जो है आपको मालूम होगा केरल में जो 18 में बाढ़ हाया था उसके उपर यह मूवी बनाए गई है एब्री वनस ए फीरो तो याद रखे हुआ भारत की ओर से जो ऑसकर में इस मूवी को भेजा गया था देख भारत की ओर से धुज़ए एक अर डोकुमेंट् सेननी में भाट की और सी नॉमिनेटेड किया गया था और यह काफी अच्छा पोजिशन हसल का टॉप टेन तक यह मुवी जो आ गए थी आगे बास्तु कला के लिए प्रिजर प्रुषकार दोज़र चोविसकी से परदान किया गया यह काफी पुछा जाता है इसलिए याद रखेगा इस वार का जो है जो प्रिजर प्रुषकार है वो दिया गया है रिकीन यामा मोटो को रिकीन यामा मोटो और यह दिया किस छेतर में दिया जाता है बास्तु कला के चेतर में दिया जाता है और प्रिशकार क strang रिचार कि छह कि तो एख पूर्षकार को चै протल भारत के इक ब्यक्ति बालकृस्म दोसी इन्हीं जो है 2018 में समान किया गया था इस प्रुषकार से आगे एवल प्रुषकार 2024 की से दिया गया देखो पहले का हम लोग यह जानते कि एवल प्रुषकार किस छेतर में दिया जाता है तो एवल प्रुषकार जो है वो आपका गनीत के छेतर में दिया जाता है जिस परकार दोबेटति के छेतर में मतलब मैत के लिए जो वह ये बन पुर्शकार दिया जाता है और बोला जाता है गनीट की छेतर नोबल पुर्शकार जो है वहे बन पुर्शकार है ठीक है कि जले aqui और असक्रीशिद n liquor कि युद 25922 1 दिया गया है यह प्रॉफिसर मिसल है आला ग्रांट को यह फ्रांसीसी एक प्रोफेसर उन्हीं इस वार दिया गया है और किस लिए दिया गया तो इन्होंने प्रोबिलेटी थियोरी एंड फंक्शनल एनलेसिस इस टॉपिक के उपर जो इनका रिसर्च था उस चीज के लिए इन्हें दिया गया है आगे पुछा जा रहा है कि अगे फिर बताया हुआ है कि जीडी बिरला पुरुषकार 2023 जो है बैगानिक अनुसंधान में वो दिया गया प्रोफेसर अदिती सीन डे को और यह कहें तो हरिस्चन अनुसंधान जो संस्थान परियाग राज में उसकी एक प्रोफेसर है उन्हीं दिया गया है प्रोफेसर मिशल तालगरांट को और यह फ्रांस की है आगे बुक और आथर है बुक और आथर को जो हम लोग इमेज के द्वारा देखने का प्रियास करेंगे जितने जादा आप इमेज को जह है याद रख पाईएगा उतना जादा ही आप नाम भी याद कहिए ऐसे विलिंगम के द्वारा फ्रीशी टिट्र टेरसतींग कि मुआं याद रखेगा ऐसे इसका हिंदी जो नाम है वह आपको यह अमेंस कर दिया गया आप वहां से भी याद रक शकplementे और देंजर्ड ञिंच 211 उनके द्वारा ये पुस्तक लीखी गई है आगे है The Last Tale of Flower Bride ये किसके द्वारा लिखा गया है तो ये लिखा गया है रोषन चॉकसी के द्वारा ये एक नॉवल है और ये लिखा गया है रोषन चॉकसी के द्वारा अगला है द इन्यमी जो है वो किसकी पुष्टक है तो यह सारा एडम्स की पुष्टक है द इन्यमी यह किसकी पुष्टक है तो सारा एडम्स इनेमी किसका पुष्टक है तो सारा एडम्स के द्वारा ये लिखा गया है आगे है वाई वारत मैटर्स ये पुष्टक जो है किसके द्वारा लिखा गया है तो एस जैसंकर जो हमारे बिदेश मंत्री है उनके द्वारा ये पुष्टक लिखी गया है वाओ भारत मैटर्स और यह कापूनों आपि से याद रखें वाइवारत मैटर्स है इस और बुक ए कर्झेक । सिर्फ पर जो है तो इसमों को सिर्फाए इंपॉर्टेंट है और आप इन दोनों को हर हाल में याद रखें। देखते हैं अगले प्रस्न को, आगे पुछे जा रहा है कि WTO का तेर्मा मंत्री अस्तरिय समेलन कहां आयोजित किया गया। WTO जिसे वर्ल्ड ट्रेड और्गनाइजेशन भी कहा जाता है और इस वार इसका तेर्मा समेलन है जिसका हीटकॉर्टर जनेवा में है तो उसका पुछा जा रहा है कि जो तेर्मा मंत्री अस्तरिय समेलन है वो कहां हुआ था तो वो हुआ है आपका सन्यूंत अरब अमिरात मे तो याद रखेगा कि WTO का जो तिर्मा मंत्री समेलन हुआ है वो आपका अबुधाबी UAE में हुआ है और WTO की अस्थापना कभ हुई है तो एक जनवरी 1995 को इसका हेटकॉर्टर का है तो श्यूजर लैंड के जनेवा में जो है यह इस्थित है अगला है ऑप्रेशन इंद्र हो जाएगा है ती है ती में क्या है कि वहां पर राजनीतिक संक्ट उत्पन हो गया और वहां पर जो आर्मी है और जो पुलिस है उन लोगों के बीच में जो आम गोलीवारी की घटना हो रही थी उसी के बाद भारत सरकार के जवारा ओप्रेशन इंद्राबती चलाया गया और वहां पर जो भी भारतिये फसे हुए थे उनको निकाला गया ठीक हैती हैती में जो राजनीतिक का मानविये संक्ट उत्पन हुए उसके कारण आगे पुछा जा रहा है कि भारतिये सेना के तीनों ओंगो का संयुक्त अभियास भारत सकती मार्श दोहज़र चोबिस में कहां आयोजित किया गया तो यह तीनों जो हमारे सेनाएं हैं आर्मी, एयर फोर्स और निभी इन तीनों के द्वारा जो है वो एक संयुक्त युद स्ल्रच सबफ्समud 24 apology ब्सक्रेयर बहुत नेक्सेिक अंचीर के साथ किया है इसका सही इंशर हो जाए ğlालय कि भारत ने मलेशिया ब्हारत नीमेर के साथ समुन्द लक्स्मण अभ्याज सब्सक्रेयर ही श़क्रेयर बनता है उसकी कि lot कर दूसरा कि कहां पे आयोजित किया गया तो यह भारत में आयोजित किया गया और भारत में कहां पे तो विसाखा पटना में यह आपका आयोजित हुआ है समुνद्र लक्षमन नुसैनिक युदवयास आगे है लामीतिये सनीुत सैन beggya भारत और किसदेश ? बीच आयोजित हुआ लामीतिये बहरत और Celsills के बीच आयोजित हुआ है सैन logging आयोजित giya और इसका आयोजन कहा है, इसका आयोजन जो है Celsills में ही हुआ है और यह जो लामितिय है यह एक सेसेल्स का जो लेंग्वेज है क्रियोल लेंग्वेज तो उस भास में इसका अर्थ होता है friendship मित्रता ठीक है तो लामितिय सन्व अभियास जो है भारत और सेसेल्स के बीच हुआ है अगला है Seed Defenders, टेटर चक बलो का सनुक्त अभ्यास कीन दो देशों के भी संपन हुआ, तो Seed Defenders देगो यह आपका नेभी का नहीं है, यह आपका Coast Guard का है, ठीक है, तो Seed Defenders Coast Guard का जो सनुक्त अभ्यास है, वो भारत और USA के बीच में हुआ है, भारत अमेरिका के बीच में, और यह कहां पर हुआ है, तो यह अंडमान और निकोवार दीपसमूह पर जो है, वो आपका हुआ है, अंडमान और निकोवार दीपसमूह पर, तो इसका सही अंसर आपका option number A हो जाएगा, भारत और USA, आगे है कि चंद्रयान थिरी की चंद्रमा पर लैंडिंग अस्थल के किस नाम को अंतरस्य खगोली संग ने मंजोरी परदान की है, जब भारत का चंद्रयान थिरी अंद्रमा पर लैंड किया था, तो नरिंड मोदी के द्वारा उसका एक नाम दिया गया था, उस लैंडिंग पॉइंट का, तो उसका नाम क्या था, उसका नाम था सिर्फ सक्ति पॉ और चंद्रयान थिरी के बारे में आपको मालूम होगा कि जो लैंडर है वो बिक्रम लैंडर था और जो रोवर है वो प्रग्यान था, और चंद्रमा की दसनी दुरूपे लैंड करने वाला भारत पहला देश्वनर था, शाथी लैंडिंग जो कभ हुआ था, तो यह 23 अगर बिस्त है उसे हर साल अब अन्तरिक्स डैक के रूप में मनाया जाएगा, सपेस डेक के रूप में मनाया जाएगा आगे है 19-20 पिस्फी इनडोर एटलेटिक्स चेंपियंस सिप कहां आयोजित किया गया तो त्वि ऑ journey झाल आपका दोचाई यह आपका आयोजिता किया है ? ग्लासगो में यह 유ेजित हैं ऑपका UK में किया है और इसमें खुल कितने देश पाइसिपेट किये थे 128 देश और उसमें किया था भार्त्स तो भ्राक्ष पाइस पाइसफेटर्पेटर्ण ने पाइसिपेटर्ण किया है ॉस हुआ है आगे फ्रेंच ओपन का योगल खिताब इसनी जीता है ये उचिक प्जेटी उसमें लोगोण ने योगर खिताब जीता है और और बेडमेंटन से रेलेटेड एक और है कि All England Open Badminton Championship यह आयोजीत हुआ बर्मिंगम में और इसमें पुरुस एकल जोनाटन क्रिस्टियन ने जीता और महला एकल कैरोलीना मारीन ने जीता था 2024 में बिलियर्स के Hall of the Fame में किस भारतिय को सामिल किया गया है तो Hall of the Fame में बिलियर्स के लिए वो पंकच आडवानी को सामिल किया गया है और पंकच आडवानी एक काफी बड़ा नाम है और यह बिलियर्स के लिए जाने जाते हैं या असनुकर जो है उसी का दूसरा नाम है असनुकर के लिए यह जाने जाते हैं आगे एंडियन विल्स ओपन बी एनपी परिवास ओपन पूरुस एकल का खिताव किस ने जीता तो पूरुस एकल जो है वो कारलोस अलकराज ने जीता और इन्होंने हराया किसको है तो इन्होंने डैनियल मिल्देव को हराया है आगे काफी इंपॉर्टेंट कोईशन है कि रंजी ट्रॉफी दोहजर थेश का बिजेता कौन है तो इसी जीत के साथ मुंबई अपना 42 रंजी ट्रॉफी जो है वो हासिल किया और इसमें कितना प्राइज मनी दिया जाएगा तो पांच करोड़ रूपिया जो है दिया जाएगा और इसी बार जो इसका प्राइज मनी में बढ़ोतरी किया गया था और वह बिजेता आपका बि अध्यक्ष बनाया गया है और विश्वनात आनंज भारत की प्रमुख एक सत्रंच खिला रही है आगे डबलू पील से रिलेटर्ड जैसे आपका आई पील हो है उसी तरीके से डबलू पील भी होता है डबलू पील हो गया बोमेंड प्रिमियर लीग तो यह आपका पुछा ज चल लेंजर बैंगलोर यह जो है इस बार का खिताव जीती है अर यह ँगरहाया किसको है इन्होंने अग्繹िलो को हराया था देखो टोटल पांच टीमें जो है इसमें पांटिस्पेट कर रहे थी और उन 5 टीम shat 2 पीम हो वो फानल में जाती है मतलब WPL का सेकेंड सेशन ही था दूसरा आयोजन हुआ है और EBC CI के द्वरक किया जाता है पांच टीमें इसमें सामिल थी बिजेता आर सीबी हुआ और बिजेता को छे क्रोड रूपया दिया गया जो उप बिजेता था दिली कैप्टल्स उसे तीन क्रोड रूपया दिया गया असमिति मंधाना और जो दिली कैप्टल्स है इसकी जो कैप्टन ही थी वो अफ्रेलिया की मेग लैनिंग मेग लैनिंग ये इसकी कैप्टन थी आगे के WPL 2024 का परपल कैप किसे मिला ऑप्शन है स्रियांका पार्टिल आसा सोभना सोफी मॉलेनिक्स दिवति सर्मा तिसका सही पार्टिल सबसे बड़ी बात है कि ये तीनों खिलाडी जो है वह झाय की ही और इन तीनों ने सबसे मतलब अच्छा परफॉर्मेंस किया है स्रियांका पाटिल ने तेरा विकेट लिए आसा सोभना 12 विकेट सोफी मॉलेनिक्स जो है वो भी 12 विकेट ली थी तो सबसे जाद का पाटी ए आर्सी भी टीम कि ही है और इन्होंने 13 विकेट लिया और इन्हें 5 लाख रुपिय दिये गए और यहां जो दिपति सर्माई एक मात्र ऐसी खिलाडी थी इस वार जिन्होंने है लिया था है लगतार तीन गेंदों पर तीन जो बैट्समेन है उन्हीं ओड करना तो वह एक दिपति सर्मा के लिया आगे पुछा जा रहे है कि डबलुपील दोजार चोबिस का औरेंज कैप किसी मिला औरेंज कैप उसे दिया जाता है जिसनी पूरे टुनामेंट में सबसे ज यह भी RCB की है RCB की खिलाड़ी है तो अब देख सकते है RCB का परफॉर्मेस कितना जाद था सबसे ज़्यादा रन बनाने वाला RCB सबसे ज़्यादा बिकेट लेने वाले तीन खिलाड़ी जो है वो RCB कहीं थे इसलिए विजेता वी जो है वो RCB ही यहां पर रहा है आगे बत पूर्नमेंट रहा जिसमें कोई भी खिलाड़ी ने जो है वो सतक नहीं बनाया था आगे भारतिये पैरा ओलंपिक समीती के नए अध्यक्स किसे ने उट किया गया तो याद रखेगा देवेंज जाजरिया जो है वो आपका जैवलिन तो के खिलाड़ी है और उन्हें भारत अध्याल किया दे तो यब आगे तो उसके बाद यह बाध तो आपका दोजार इंजलेस-च व्यैक्स peso GB में 632 में आगे आने वाला जो आपका जो तो ऑलिंगdessा उलंपिक है उसका है फिर 2026 में एक आटली की जो मिलान सहर हए और वहां पे सीथ कालिंडम्पिक होने वाला है रह्त तो याद रखे 33 मां पीरिश में पर 34 जो है लॉस एंजलेस में 35 जो है बो ब्रेस्वेन में और उमीद किया जा रहा है कि भारत जो है वो छतिसमा जो गिरिस्व का लिंड ऊलम्पिक है उसको हुश्ट करें अभी कनफर्म नहीं है बस भारत परियासरत हैं तो अभी अपडेट इसलिए है क्योंकि पेरिस उलम् होंगे बहुत सरत कमल होगे हलाकि एंट टाइम पर यह सारा चेंज भी हो सकता है बस आप यह याद रखो कि तिसमा जो गिरिस्म कालीन ओलंपिक है वह आपका पेरिस में होने वाला कभी कभी क्या होता है कि आपको यह नहीं देखे सीधा यहीं पूछा जाता है कि तिसमा गिर आपको यह क्रम याद रखना होगा कि कौन सी क्रम में हो रहा है 34 जो है लोस एंजलेस में 2028 में होगा अगला जो प्रेस्न है इकनोमिक्स से पूछा जा रहा है कि रफ्ष्य आई सम्मंधित आकड़े कौन जारी करता है रफ्ष्य संखी की कारियाल है आर्बी आई वित मंत् हो जाएगा आपका रफ्ष्य संखी की कारियाल है इन एस ओ उसके द्वारा जो है यह आकड़े जारी किया जाता है और अभी देखो यह चर्चा में इसलिए था क्योंकि 2022-23 के मूल पे बताया गया कि हमारा जो परचलित मूल पे नेशनल इंकम है वो कितने है तो 234.39 लाख रुपिया और 212 में कितना था तो 206.53 लाख रुपिया अब समझते है कि नेशनल इंकम होता क्या है ठीक है नेशनल इंकम क्या होता है बोला जाता है भारत का जो कुल जेडीपी है ठीक है भारत का जितना कुल जेडीपी है अगर उस जेडीपी में हम लोग से डिवाइड कर दे आवादी से डिवाइड कर दे तो यह हमारा अच्छा यह तो आपका पर्तिव्यक्ति आया गया अगर हम लोग अगर हम लोग जो है देश की कुल GDP में अगर हम लोग पॉपलेशन आवादी से डिवाइट कर देए तो वो हमारा प्रति ब्यक्ति आई निकलता है रफ्री आई क्या होता है अगर नेशनल इंकम देखो नेशनल इंकम को भी बोला जाता है जी एन आई मतलब ग्रॉस नेशनल इंकम भी बोला जाता है और यह होता क्या है तो जो GDP है हमारे देश का अगर उस GDP में हम लोग जो बाहर से मतलब सिंपल यह समझो कि बाहर जो हम लोग खर्च कर रहे है ठीक है उसे बोला जाता है कि EXFS-IMFS मतलब जो money flow हो रहा है आपका foreign countries में अगर उसमें से हम लोग जो इंपोर्ट कर रहे है अगर उसको घटा ले ठीक है कि पूरे साल में हमारे संसाधनों के द्वारा जो पुंजी निर्गत हुई है जो फाइनल पुंजी प्राप्त हुआ उसका जो बास्तविक मूल है ठीक है उसका जो मौदरिक मूल है वह हमारा क्या होता है मिया डीपी होता है और इसमें यह ऐड़े है अघर अघर गटा दे गटा दे अधर यह फाइनल 1990 पर अधकरते वह हमारा 1990 क्रृबे आजाता को आधा ओ और अगर अब देखोगी उसमें काफी काफी लंबा चॉड़ा थीय आरपको दिया हुआ है कि हमारा जिटीपी है तो वो कितना रहा तो देखो जो जी डी पी या कोई भी जो डेटा है अकनॉमिक्स में जारी किया जाते हैं वो कफीstud activity करके जारी किया जाता है तो उसमें क्या होता है कि पहले आपको बोला जाएगा कि हाँ अग्रिम अनुमान यह है ठीक है दो तीन बार जो है वो अग्रिम अनुमान निकाला जाता है कि इतना अनुमान रहने का उमीद है दूसरे अग्रिम अनुमान में तो तीन बार निकाला जाता है अग्रिम अनुमान उसके बार फिर अंतिम आखड़े अंतिम से पहले का तरीके से आपको फिल्टर होते रहता है कि इतना GDP रहा और जनरली एकजाम में क्या है कि आपको पूछा जाता है अन्ती माकडा क्या रहा और अन्ती माकडा आती-आती जो आपको एक साल लग जाता है तो उतना जो है हमें important नहीं हो जाता कि हां हम अग्रीम अनुमान को याद रखे कि कितना अग्रीम अनुमान रहा है बस अननती माकड़े या जो जबाता है तब हम लोग याद रखेंगे इसलिए आपका जो एक topic था GDP growth कितना रहा तीसरी तीमाही माह में उसका जो अग्रीम अन मनुमान आ जाएगा उसके बाद फिर अगली महिनी जो है वो आएगा कि अंती माकड़े कितने रहे तब आपके लिए वह होगा कि हमारा जो 2023-2024 का financial year खत्म हुआ है उसमें GDP growth कितना रहा वो आपका actual में पता चलेगा ठीक है उसी सम्मन में एक और जैसे national income का data दिया हुआ कि नेशनल इंकम का जो है वो दूसरा अग्रेम यह पहला अग्रेम अनुमान निकाला गया पहला संसोधित अनुमान निकाला गया कि कितना रहा होगा हम 2022-2023 में हमारा जो नेशनल नेशनल इंकम है वो कितना रहा यह आपका पहला जो संसोधित आकलन है वो निकाला गया उसके प्रचलिक से तीन बार संसोधित आगला जाता है तब फाइनल होता है कि हाँ हमारे देश का निशन इंकम उस वर्स में कितना रहा किसी पार्टिकूलर वर्स में ठीक है तो उन सारी चीजों को यहां पे आपको इंक्लूट नहीं किया गया बस आपको सिंपल यह बताया गया कि कि हमारा जो निशन इंकम है वो कौन जारी करता है तो एनेशों के द्वारा जारी होता है और परचलिक मूल पे फिलाहल में दोसों चौनतिस अंद्व तीन नौ लाख रुपया है और यह इंपोर्टेंट हो जाता है अगर आप मेंस लिख रहता हो आपका इंपोर्टेंट ह हो जाता है प्री में यहां से प्रस्ण कमाएंगे आगे है कि भारत ने कि इरोपी समों के साथ मार्च 24 में फ्री ट्रेड एग्रिमेंट किया है इरोपीय यूनियन एफ्टा स्केंडिन ब्याई देश या नौडिक देश इसका सही एंसर हो जाएगा एफ्टा एफ्टा के सा इतने देश सामिल है तो एफ्टा में चार देश सामिल है और एफ्टा का जो फुल्फाम होता है बहुत है एरोपीयन फ्री ट्रेड एसोसियेशन मतलब एरोपीयन मुक्त बेपार संग इसमें नौर्वे आइसलेंड लिंचेस्टीन और स्वेजर लेंड यह चार ऐसे देश कर रहता है तो भारत ने इन देशों के साथ एफ्टीय साइन किया है और बात चल रही है कि भारत जोई एरोपीय संग के साथ भी करें और वहीं अगर बात करें असकेंडेंब्याई देश में तो उसमें आपका नौर्वेज स्वेडन डेनमार्क आता है नाडी कंट्री में अगर आइसलेंड को एड कर देशा तो इस वीडियो में इतना ही था आप अपना फिडवेक देश सकते हैं कि आपको यह वीडियो कहसा लग रहा है और इसमें आप क्या इंप्रोव्मेंट चाहते हैं साथी अगर आपको यह अच्छा लगी तो आप अपनी दोस्तों की साथ कात इसे सेयर किजि drawer कीजिये और जो भी आपका group है वहां भी आप इसे शेयर ज़रूप करें वीडियो को और लायक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए इसका पेडियोग आपको टेलेग्राम चैनल पर मिल जाएगा जिसका लिंक चछा कमेंट मेरे मिल